यही ममता दीदी जब तृणमूल कांग्रेस में थी, सत्ता में नहीं थी, जब घुसपैठिए कम्युनिस्टों को वोट देते थे, यही ममता दीदी कहती थी, घुसपैठिए को निकालो, संसद चलने नहीं दी, अपनी शॉल निकालकर स्पीकर के मुंह पर फेंकी। अब आपको वो वोट दे रहे हैं, आपकी वोट बैंक बन गए हैं, इसलिए आप कह रही हो कि इनको मत निकालो। यहां शरणार्थी भाइयों को उकसा रही हो कि आपको भी जाना पड़ेगा। कोई शरणार्थी को जाने नहीं देंगे, कोई घुसपैठिए को रहने नहीं देंगे। ये दोनों बात निश्चित है, ये दोनों बात तय है। कोई देश इतने करोड़ों घुसपैठियों का बोझ उठाकर नहीं चल सकता। मित्रों, ये सिलसिला रोकना पड़ेगा। आज मैं बंगाल की जनता को कहने आया हूं, तेजी से बंगाल को बदलने का काम हो रहा है, हमने आंख खोलकर देखना पड़ेगा। ये देश को, देश की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए हमने ये करना ही पड़ेगा, और ये अगर नहीं करे तो हमें बहुत दूर तक राष्ट्रीय सुरक्षा के मामले में नुकसान उठाना पड़ेगा। और मैं ममता दी को तो सिर्फ 2005, 4 अगस्त 2005 में उनका जो भाषण था उसको ही याद कराना चाहता हूं कि एक बार आंख खोलकर टीवी चलाकर फिर से आपका भाषण देख लो ममता दी, घुसपैठियों के लिए आप क्या कह रही थी और आज क्या कह रही हो। राजनीतिक स्वार्थ देश के हित से ऊपर नहीं होना चाहिए, राजनीतिक स्वार्थ बंगाल के हित से ऊपर नहीं होना चाहिए। हम भी राजनीतिक दल चलाते हैं, मगर जब देश का मामला आता है तो कभी हमने भारतीय जनता पार्टी का हित नहीं सोचा, भारत माता का हित सोचने का काम हम लोगों ने किया है, हम लोगों ने किया है। मित्रों, मेरा आप सभी कार्यकर्ताओं को करबद्ध अनुरोध है कि आप सब बंगाल के घर घर में जाइए और जितने भी शरणार्थी भाई बहन है वो सभी को आश्वस्त करिए कि आपको कोई कहां निकालने वाला नहीं है। गौरव के साथ आप भारत के नागरिक बनने वाले हो, भारत के सभी अधिकार आपको प्राप्त होने वाले हैं। मित्रों, जिस प्रकार की बंगाल की स्थिति हो गई है वो बेहद चिंताजनक है। एक समय ऐसा था कि उत्कृष्ट से उत्कृष्ट साहित्य रचना कहां होती है तो जवाब आता था बंगाल से। एक समय ऐसा था जहां पूछते थे कि उत्कृष्ट से उत्कृष्ट संगीत कहां पर सुनने को मिलता था तो ये जवाब आता था बंगाल से। एक जमाना था सारे देश में सबसे ज्यादा वैज्ञानिक कहां पर मिलते थे तो मेरे यही बंगाल में मिलते थे। एक जमाना था सारे देश को अगर कोई धार्मिक और आध्यात्मिक चेतना जागृत करने का मार्गदर्शन हुआ करता था तो मेरे बंगाल से हुआ। चाहे रामकृष्ण परमहंस हो, चाहे विवेकानंद जी हो, चाहे प्रणवानंद जी हो, चाहे।